नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका राजस्थानी तीज त्योहार चैनल पे। तो आज है 30 नवंबर 2021 उत्पन्नाएकादशी, मंगलवार का दिन है और आज कन्या एकादशी भी इसे कहा जाता है। तो एकादशी व्रत रखने वालों को कुछ चीज़ों का ध्यान जरूर रखना चाहिए और व्रत में क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए इसके बारे में विशेष जानकारी दी जाएगी आपको इस पूरे वीडियो में। इस दिन किसी भी हाल में दान दिया हुआ भोजन अथवा किसी के घर का भोजन नहीं करना चाहिए। एकादशी व्रत सूर्योदय से लेकर द्वादशी के दिन सूर्योदय तक चलता है। व्रत रखने वालों को इस अवधि में अन्न ग्रहण नहीं करना चाहिए। संसार के पालनहर्ता भगवान विष्णु को एकादशी तिथि सबसे ज्यादा प्रिय है। यही वजह है कि इस दिन व्रत रखकर विष्णु जी की विधि विधान से पूजा की जाती है। मान्यता है कि एकादशी व्रत और पूजा से विष्णु जी की प्रसन्नता से हर भौतिक सुख सहज रूप से मिलता है। एकादशी रखने वाले व्यक्तियों को कुछ खास चीज है जिनका जरूर ध्यान रखना चाहिए। पहली बात तो ये, एकादशी के लिए दशमी के दिन से ही प्याज, लहसुन, मसूर की दाल और चावल का सेवन बंद कर देना चाहिए। दशमी, एकादशी और उसके बाद द्वादशी के दिन में भी प्याज, लहसुन, मसूर, उड़द, चने की दाल, कोदो को सेवन नहीं करना चाहिए। इसके साथ ही शहद भी नहीं खाना चाहिए। व्रत के दिन कोल्ड ड्रिंक्स, तला भोजन, आइसक्रीम, डिब्बा बंद भोजन, पैक फलों के रस आदि बाजारू खाद्य पेय का भी सेवन नहीं करना चाहिए। संभव हो तो निराहार व्रत करें, अगर सामर्थ्य न हो तो एक बार भोजन कर सकते हैं। व्रतधारी फल, घर में निकला हुआ फल का रस अथवा दूध या जल का सेवन भी कर सकते हैं। फलों में केला, आम, अंगूर आदि के साथ सूखे मेवे जैसे बादाम, पिस्ता आदि का सेवन भी करना चाहिए। एकादशी व्रत में सभी प्रकार के फल, चीनी, कुट्टू, आलू, साबूदाना, शकरकंद, जैतून, नारियल, दूध, बादाम, अदरक, काली मिर्च, सेंधा नमक आदि खाने योग्य पदार्थ शामिल किए गए हैं। अब अनाज की मैं बात करती हूँ तो अनाज में जैसे चावल, बाजरा, जौ, मैदा और उससे बनी हुई वस्तुएं।
दालों में उड़द की दाल, मसूर की दाल, चने की दाल और इससे बनी हुई वस्तु जैसे मटर, छोला और सब्जियों की मैं आपको बता देती हूँ। सब्जियों में आप से, सेम की सब्जी, शलजम, गोभी, गाजर, पालक एकादशी में वर्जित खाद्य पदार्थ है। इसके अलावा मेथी, हींग, सरसों, सौंफ, इलायची, इमली, लौंग और जायफल आदि मसाले भी वर्जित है। बेकिंग पाउडर, नमक, बेकिंग सोडा, कस्टर्ड जैसे बाजारू खाद्य पेय और मिठाइयों का सेवन नहीं करना चाहिए। भूलवश ऐसा होने पर तत्पश्चात सूर्य देव के दर्शन कर विष्णु भगवान से क्षमा याचना कर लेनी चाहिए। तो ये थी खास जानकारी कि एकादशी के व्रत में कौन-कौन से फल, कौन कौन सी चीज़ें और कौन-कौन से मसाले हमें नहीं खाने चाहिए और क्या नियम है जिन नियमों का पालन करना चाहिए। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन बटन दबा दीजिए और राजस्थानी तीज त्योहार, व्रत, पूजा विधि और विंटर स्पेशल राजस्थानी रेसिपीज के लिए बने रहिए हमारे साथ राजस्थानी तीज त्योहार चैनल पे। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। हरे कृष्णा।